नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and mppsc with kk। आज है 23 फरवरी 2022 और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट होने वाला है आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर में दोस्तों, जैसे कि बेंगलुरु में एक नेत्र दिव्यांग महिला क्रिकेटर की राष्ट्रीय लेवल पर प्रतियोगिता की जा रही है और दोस्तों मध्य प्रदेश की टीम उसमें शामिल हो रही है, तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। लगभग पंद्रह जो बच्चियाँ हैं उनका यह दल है और यह उसमें शामिल होगा। तो यह दोस्तों जो महिला क्रिकेट टीम है इसकी कप्तान कौन है, क्योंकि दोस्तों यह जो महिला क्रिकेट टीम है यह ब्लाइंड ब्लाइंड क्रिकेट टीम है। और इसके साथ साथ दोस्तों सबसे अधिक इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि यह ऐसी प्रथम टीम है हमारे मध्य प्रदेश की जिसकी अभी चर्चा भी काफ़ी खासी रही है और काफ़ी कुछ यह चर्चा में भी रही है। स्वयं मुख्यमंत्री जी ने भी इनका प्रोत्साहन किया है, इनके साथ में जो पौधारोपण जो डेली बेसिस पर वह करते हैं वही भी इनके द्वारा इनके साथ में किया है। तो काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट है इसके बारे में, तो इसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ में हमारे विधानसभा से इंपॉर्टेंट भी एक फैक्ट निकल कर आ रहा है, तो उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और भी अन्य फैक्ट रहेंगे, जैसे जैसे हमारी वीडियो बढ़ती जाएगी तो अंत तक जरूर देखिएगा। और एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं जो दो हज़ार इक्कीस के पूरे साल की जो करंट अफेयर की पीडीएफ है वह कहाँ पर मिलेगी। दोस्तों वह पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी और टेलीग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसके माध्यम से आपको बस ज्वाइन करना है टेलीग्राम चैनल। और वहां पर दोस्तों आपको फ्रंट पर आप देखेंगे टेलीग्राम चैनल में जो पिन मैसेज होते हैं वहां पर आप क्लिक क्लिक करेंगे, वहां पर आपको पूरे मध्य प्रदेश के करंट अफेयर की पीडीएफ पर आप सीधे पहुंच जाएंगे। उस पर अगर दोबारा क्लिक करेंगे तो आप वहां पर दोस्तों जो मध्य प्रदेश में दो हज़ार इक्कीस में मंत्रिपरिषद द्वारा पूरे के पूरे जो डिसीजन लिए गए हैं उस वीडियो पर पहुंच जाएंगे। और इसी तरीके से पूरे के पूरे अवार्ड मध्य प्रदेश के, तो जितना भी इंपॉर्टेंट मटेरियल है दोस्तों उससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। दो हज़ार इक्कीस का पूरा का पूरा current affair free of cost PDF की फॉर्म में आपको वहां पर मिल जाएगा। और उससे अगर और अधिक पीछे आपको जाना है तो दोस्तों डे बाय डे के हिसाब से आपको मिल जाएगा, तो उसमें भी आप जा सकते हैं। दो हज़ार बीस का भी करंट अफेयर मैंने वहीं पर आपको मिल जाएगा। आप सीधा स्क्रॉल करते हुए जाएंगे जब आप टेलीग्राम चैनल पर, और आप दो हज़ार बीस के एंड में, दो हज़ार इक्कीस के जैसे ही आप एंड में जाएंगे तो आपको दो हज़ार बीस का पूरा का पूरा मध्य प्रदेश का साल भर का करंट अफेयर भी वहां पर मिल जाएगा। तो इस प्रकार आपको दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ मिल जाएगी लगभग दो वर्ष के करंट अफेयर की मेरे टेलीग्राम चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं। मुख्यमंत्री श्री चौहान कितने करोड़ की लागत से निर्मित पचास हजार पीएम आवासों में करें कराएंगे गृह प्रवेश? तो यह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसके पहले एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बता देना चाहूंगा कि जो पीएम आवास योजना है इसके क्रियान्वयन में हमारा मध्य प्रदेश कौन से नंबर पर है देश में? नंबर वन है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना जिसकी शुरुआत की गई थी एक जनवरी दो हज़ार सत्रह से, उसके क्रियान्वयन में भी हमारा मध्य प्रदेश किस नंबर पर है? नंबर वन पर है। तो यह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं उन्नीस सौ पच्चीस करोड़, दो सौ करोड़, तेरह सौ करोड़ या फिर बाईस सौ करोड़। इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक, उन्नीस सौ पच्चीस करोड़ रुपए की दोस्तों लागत से पचास हजार पीएम आवासों में जो मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी हैं वह क्या कराएंगे? गृह प्रवेश कराएंगे। तो यह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं मुख्यमंत्री श्री चौहान उन्नीस सौ पच्चीस करोड़ की लागत से निर्मित पचास हजार पीएम आवासों में कराएंगे गृह प्रवेश। ग्यारह सौ पचपन करोड़ की लागत से तीस हजार नवीन आवासों का होगा भूमि पूजन। तेईस फरवरी को भोपाल में राज्य स्तरीय और सभी निकायों में होगा कार्यक्रम। तो यह काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
मध्य प्रदेश के किस शहर में सबसे अधिक विद्यार्थी यूक्रेन में फंसे हुए हैं? काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप सभी को मालूम है जो काफ़ी बड़ा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और इस समय यह भी कहा जा रहा है कि कहीं यही कारण ना बन जाए तृतीय विश्व युद्ध का, थर्ड वर्ल्ड वर्ल्ड वॉर का। तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। आप सभी को अभी तक मालूम भी हो गया होगा कि जो रूस और यूक्रेन है उसके बीच में काफ़ी अधिक विवाद चल रहा है और यहाँ पर भारत के काफ़ी विभिन्न राज्यों के जो स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि यहाँ पर डॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ाई करने के लिए जाते थे, वहाँ पर वह फंसे हुए हैं। और मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के साथ साथ भारत सरकार ने भी गाइडलाइन जारी कर दी है कि आप जल्दी से जल्दी वहाँ पर से निकलें और भारत का बचाव दल भी वहाँ पर पहुँच रहा है। उसी क्रम में आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा बैठक की गई थी गृह मंत्रालय में और जानकारी ली गई थी कि मध्य प्रदेश में किस शहर से, किस जिले से सबसे अधिक जो बच्चे हैं वह वहां पर विद्यार्थी हैं, वह पढ़ाई करने के लिए हैं और उन्हें जल्दी से जल्दी वहां से निकाला जाए, उनसे संपर्क किया जाए और उन्हें वापस लाया जाए। तो दोस्तों, किस शहर में, मध्य प्रदेश के किस शहर के सबसे अधिक विद्यार्थी यूक्रेन में फंसे हुए हैं? आपका ऑप्शन नंबर एक भोपाल, इंदौर, जबलपुर या फिर ग्वालियर। तो दोस्तों इंदौर। लगातार पांच बार स्वच्छता सर्वेक्षण लाइट हाउस परियोजना के क्रियान्वयन में एक और मात्र एक शहर जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है, भारत से चार शहरों को चुना गया था। मध्य प्रदेश का जो वित्त आयोग है 1955 में इंदौर में स्टेब्लिश किया गया था। मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इकोनॉमिक कैपिटल भी इसे कहा जाता है, मिनी मुंबई भी इसे कहा जाता है और अहिल्याबाई की नगरी भी इसे कहा जाता है। तो यह इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और मध्य प्रदेश के किस शहर में विद्यार्थी यूक्रेन में सबसे अधिक फंसे हुए हैं? तो वह इंदौर शहर के बच्चे फंसे हुए हैं यूक्रेन में सबसे अधिक। भोपाल पांच पहाड़ियों पर बसा हुआ है, हमेशा मैं आपको बताता हूं। जबलपुर मध्य प्रदेश की कल्चरल कैपिटल है और ग्वालियर, ग्वालियर आप सभी को मालूम है सिंधिया राजवंश का प्रमुख शहर है और ग्वालियर से इंपॉर्टेंट सूरज सेन द्वारा ग्वालियर का जो किला है उसका निर्माण किया गया था। कब किया गया था? 525 ईस्वी में। सूरज सेन 525 ईस्वी, याद रखिए, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में आप देखेंगे दोस्तों <clears throat> राणोजी सिंधिया द्वारा इस वंश की स्थापना की गई थी। लोकेंद्र सिंह जाट को दोस्तों हटाकर ग्वालियर से और वह किला लिया गया था और उसके बाद स्थापना कर दी गई थी सिंधिया वंश की। तो इसको भी आपको याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों ये शिवपुरी है, वहीं पास में आपको मालूम है जहां पर माधव राष्ट्रीय उद्यान है और माधव राव सिंधिया फर्स्ट, माधव राव सिंधिया फर्स्ट, याद रखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों माधवराव सिंधिया उसके बाद टू भी हुए हैं। तो माधवराव इंडिया, माधवराव सिंधिया जो फर्स्ट थे दोस्तों, उनके द्वारा जो शिवपुरी है उसे ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाई गई थी सिंधिया वंश की। और सिंधिया वंश का काफी बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है, पुलिस के एग्जाम में शायद पूछा भी गया था कि जो शिकारगाह है सिंधिया वंश की वह कौन सी जगह है, तो वह दोस्तों माधव राष्ट्रीय उद्यान ही हुआ करता था जो कि शिवपुरी में है। जॉर्ज कैसल भवन भी वहीं पर है जो कि उन्हीं के द्वारा बनवाया गया था माधवराव सिंधिया द्वारा। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे regarding these all city which I providing on this option. तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं मुख्यमंत्री श्री चौहान ने यूक्रेन में मध्य प्रदेश के बच्चों की सुरक्षित वापसी के दिए निर्देश।
मध्य प्रदेश के बच्चों को वापस लाने के संबंध में विचार विमर्श किया। गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि यूक्रेन में प्रदेश के विभिन्न जिलों सहित इंदौर के सबसे ज़्यादा छात्र छात्राएँ निवास रत हैं, जिन्हें प्रदेश वापस लाने के लिए आवश्यक व्यवस्थाएँ की जा रही हैं। तो यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने विधानसभा अध्यक्ष को एक वर्ष का कार्यकाल पूरा होने पर दी बधाई। यह कौन है? तो दोस्तों, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी द्वारा विधानसभा अध्यक्ष को एक वर्ष का कार्यकाल पूर्ण होने पर दी गई है बधाइयाँ। तो यह कौन है, इनका नाम क्या है स्पेशली आप लोगों को वैसे तो काफ़ी लोगों को मालूम ही होगा, जब भी मैं डिस्कस करता था आप लोगों को बता देता था। आज यह करंट में थे तो मैंने इनके बारे में डिस्कस किया। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? गिरीश गौतम। काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों, गिरीश गौतम मध्य प्रदेश विधानसभा के वर्तमान जो कि अध्यक्ष हैं, विधानसभा अध्यक्ष हैं। अब इसके बाद में मैं आपको बताना चाहूँगा, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ से संबंधित निकल कर आता है कि जो मध्य प्रदेश की विधानसभा है वह कहाँ पर स्थित है? भोपाल में सभी को मालूम है। उससे और डीपली क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन सी पहाड़ी पर स्थित है, क्योंकि भोपाल स्वयं ही पाँच पहाड़ियों पर बसा हुआ है। तो जो हमारी मध्य प्रदेश की विधानसभा है यह अरेरा हिल्स पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? अरेरा हिल्स पर यह स्थित है। इसके बाद में मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो इस पर चित्रकारी जंगगण सिंह द्वारा की गई है, जो कि गौणी चित्रकार चित्रकार थे, तो यह भी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और मध्य प्रदेश विधानसभा से सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है कुंजी लाल जी मध्य प्रदेश विधानसभा के प्रथम क्या थे? प्रथम आपके जो अध्यक्ष थे। और प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? विष्णु विनायक थे। तो यह भी आपको याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगर आप देखेंगे दोस्तों, एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ से बताना चाहूँगा कि प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन था? याद रखिए काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। तो प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन थे मध्य प्रदेश विधानसभा के? तो काशीनाथ पांडे जी थे। तो इनको आपको याद रखना है। और इन्हीं के द्वारा दोस्तों 1965 में मध्य प्रदेश में जो पंचायती राज अधिनियम था, जो 1994 वाला नहीं 1965 वाला, उसको इसमें इनके द्वारा इंप्लीमेंट भी किया गया था। यह उस समिति के प्रमुख भी थे। तो इसको भी याद रखना है, काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट इस तरीके के क्वेश्चन हो जाते हैं। इसके साथ साथ आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बताना चाहूँगा कि जो मध्य प्रदेश की विधानसभा है वह अस्तित्व में कब आई थी? तो वह आई थी मध्य प्रदेश की स्थापना के साथ ही, जो कि मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस कब है? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। अब इसका अधिवेशन भी पूछ लिया जाता है mppsc के हिसाब से। मैं आपको बता दूं काफ़ी डीप में जाते हैं वह, आजकल जोड़ी बनाने के लिए दे दिया जाता है इस तरीके से। तो मध्य प्रदेश जो विधानसभा है इसका अधिवेशन अगर आप देखेंगे तो सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को प्रथम इसका अधिवेशन हुआ था और अंतिम अधिवेशन इसका हुआ था दोस्तों सत्रह जनवरी नाइनटीन फिफ्टी सेवन को। यहाँ पर मैं नोट कर देता हूं जिससे कि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो दोस्तों प्रथम अधिवेशन की जो शुरुआत कब हुई थी? सत्रह दिसंबर, डी से आप समझ सकते हैं दिसंबर, और इसके बाद में दोस्तों 1956। तो यह तो हमारे मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस ही हो गया, तो इसको आपको याद नहीं करना। अब इसके बाद में जो हम देखेंगे इसका अंतिम अधिवेशन कब हुआ था, तो सत्रह जैन अर्थात जनवरी 1957, एक वर्ष बाद, अर्थात स्थापना के एक वर्ष बाद अगर आप लोग जाएंगे तो इसका क्या हुआ था, जो सेकंड, जो लास्ट इसका वो हुआ था, तो वह मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। यह काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है पूरी न्यूज़। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष श्री गिरीश गौतम के कार्यकाल की शुभकामना दी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस दौरान कहा कि इनके कार्यक्रम में और नेतृत्व में काफ़ी गरिमापूर्ण कार्य जो कुछ है वह किए गए। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। बेंगलुरु में नेत्र दिव्यांग महिला क्रिकेट की राष्ट्रीय प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश की टीम की कप्तान कौन है? काफी अधिक इंपॉर्टेंट। आज का मैं अगर कहूं कि सबसे अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है, तो इसको हमें डीपली तरीके से देखना है। और इसमें जितने भी खिलाड़ी हैं दोस्तों, दोबारा कहूंगा जितने भी खिलाड़ी हैं दोस्तों, कम से कम अगर आप पूरे याद नहीं कर सकते हैं तो कम से कम इसकी कप्तान और उप कप्तान दोनों को तो बिल्कुल भी याद कर लीजिए, बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि इट विल, कभी भी आपसे यह पूछा जा सकता है। तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन नंबर एक है सुश्री निकिता, सैफाली ठाकुर, रेणुका पटेल या फिर अंबिका सोनी। इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक सुश्री निकिता। याद रखिए काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। जो ब्लाइंड महिला क्रिकेट टीम उसकी कप्तान कौन है मध्य प्रदेश की? निकिता जी। चलिए आगे देखते हैं अब क्या है पूरी न्यूज। मंत्री सुश्री ठाकुर जो कि हमारे मंत्री हैं, पर्यटन मंत्री हैं, नेत्र दिव्यांग महिला क्रिकेट टीम में चयनित कितनी बालिकाएं चयनित हुई हैं दोस्तों? चौदह हुई हैं। तो इनका स्वागत किया इनके द्वारा। और आगामी अट्ठाईस फरवरी को बेंगलुरु में यह पूरा का पूरा कार्यक्रम होना और उसमें रा-, विभिन्न राज्यों की दोस्तों कितनी टीमें भाग लेंगी, तो विभिन्न राज्यों की पंद्रह टीमें इसके अंदर शामिल होंगी। तो इसको भी याद रखना है, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। आप देखते हैं नेत्र दिव्यांग महिला क्रिकेट टीम में चयनित सदस्यों में बैतूल की सुश्री निकिता है, सुश्री रवीना, सुश्री गीता, सुश्री दीपशिखा, दमोह की सुरभि सुषमा, ग्वालियर की सुरभि भूरी, सुश्री अंजलि रावत, सपना और वंशिका, होशंगाबाद से अंजलि यादव, प्रिया और सरिता, जबलपुर की और वर्षा और उज्जैन की कोमल शामिल है। टीम की कप्तान जो कि मैंने आपको शुरुआत में बता दिया निकिता है, और उसके बाद उप कप्तान का भी नाम याद रख लीजिए, रवीना इनका नाम है। और स्पेशली मैं आपको बताना चाहूँगा जो निकिता जी हैं इनके बारे में यह भी याद रखिए कि यह बैतूल से संबंधित है। यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है बैतूल की, तो यह याद रखिए काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट क्योंकि यह कप्तान है, इनको थोड़ा डीप से देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। गैमेट टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग किस पाठ्यक्रम में होगी शामिल? तो आपका ऑप्शन नंबर एक है global skill park, doctor Hari Singh university, Ahilyabai या फिर भोजोपन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक ग्लोबल, ग्लोबल स्किल पार्क जो कि सिंगापुर की मदद से स्टेब्लिश किया गया था और भोपाल में है। तो इसके पाठ्यक्रम में दोस्तों जीएसपी में एनिमेशन, गेमिंग, टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग पाठ्यक्रम इसके अंतर्गत शामिल किए जाएंगे। ग्लोबल स्किल पार्क समिति की साधारण सभा की पहली बैठक हुई और इसमें दोस्तों तीन सौ उन्नीस पदों का भी स्वीकृत किया गया और इन सभी की ट्रेनिंग कहाँ पर होगी? सिंगापुर में होगी, जो भी यहाँ पर ट्रेनर होंगे। तो आज का आपका क्वेश्चन है कितने देशों के राजदूत और उच्चायुक्त बने अड़तालीसवें खजुराहो नृत्य समारोह के साक्षी? तो इतना तो आपको याद हो ही गया होगा अभी तक दोस्तों की फोर्टी एथ नंबर का यह खजुराहो समारोह है, तो इसको तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। देश के सत्रह आइकॉनिक सिटी में से एक मध्य प्रदेश की कौन सी सिटी है, इसको भी आप लोग बताएंगे, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। तो thank you so much watching this video और टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन करिए क्योंकि वहां पर आपको दो हज़ार इक्कीस का पूरा का पूरा free of cost current affair मिल जाएगा पीडीएफ की फॉर्म में। इसके साथ साथ अगर आपको और पीछे जाना है तो दो हज़ार बीस का भी करंट अफेयर वहां पर मिल जाएगा। Thank you so much watching this video.